यहाँ तब आएंगे जब आपके मंदिर के निर्माण का पथ प्रशस्त हो जाएगा, तभी आएंगे, नहीं तो बाहर से ही आपको प्रणाम करेंगे। यह राम जी को कहकर आए थे वहां से। और उसके बाद सर्वोच्च न्यायालय ने जो न्याय था वही किया। हरिशरणम। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक सर्वेश्वर परात्पर परब्रह्म असंख्येय दिव्यानंत कल्याण गुणगण निलय निखिल हेय प्रत्यनीक भक्त वांछा कल्पतरु भक्त वत्सल शरणागत वत्सल भगवान श्री हरि की, श्री रघुनाथ जी की महती कृपा करुणा से श्री अयोध्या में शताब्दियों की प्रतीक्षा के बाद दिव्य भव्य श्री राम मंदिर प्रतिष्ठा महोत्सव में श्री राम लला जी के दर्शन का सौभाग्य हम लोगों को प्राप्त हुआ। और उसी क्रम में, उसी कड़ी में परम भक्तिमती गौ ब्राह्मण की परम उपासिका प्रजावत्सला महान शिवोपासिका श्री अहिल्या देवी की पवित्र नगरी इंदौर महानगर में भी खातीपुरा क्षेत्र में दिव्य भव्य राम मंदिर का निर्माण भी हुआ और उसका प्रतिष्ठा महोत्सव का क्रम भी आज से आरंभ हो गया है। अब अयोध्या में श्री राम मंदिर की प्रतिष्ठा तो एक अमिट इतिहास भारतवर्ष का बन गई है और उसी इतिहास से इंदौर के श्री राम मंदिर खातीपुरा का भी इतिहास संबद्ध हो गया, जुड़ गया। तो पीढ़ियों बाद भी लोग याद करेंगे कि ये मंदिर कब बना था, इंदौर वाला श्री राम मंदिर कब बना था? बोले जब अयोध्या में राम मंदिर बना, प्रतिष्ठा हुई, उसी समय यह मंदिर भी बना था, उसी समय यहाँ भी रघुनाथ जी की परिकर सहित प्रतिष्ठा हुई थी। और जैसा कि राम गोपाल दास जी ने बताया, राम मंदिर में भी संघर्ष कम नहीं था। विदेशी बर्बर आक्रांता ने भगवान श्री राम के पवित्र जन्मस्थल को भग्न करके वहां एक विवादित ढांचा खड़ा कर दिया था और उसके बाद से लेकर लगभग पाँच सौ साढ़े पाँच सौ वर्ष तक लगातार संघर्ष किया गया और अंत में भगवान के अनुग्रह से आज यह स्वर्णिम अवसर हम लोगों के जीवन में, हम लोगों के जीवन काल में प्राप्त हुआ कि हम लोग जो कहते थे सौगंध राम की खाते हैं हम मंदिर वहीं बनाएंगे। उस समय कई लोगों ने विरोध भी किया था, बताओ राम जी की सौगंध खा लिया कैसे बनेगा, बन ही नहीं सकता है, लेकिन बन गया। राम जी विराजमान हो गए। राम जी टेंट में थे, तंबू में थे, राम जी टेंट के नीचे थे रामलला। और एक बार हम भी दर्शन करने गए थे, कई घंटे लग गए और पुलिस की बड़ी सुरक्षा थी। चैत्र मेले का, रामनवमी का ही अवसर था। गए तो सही, बहुत लंबी समय तक लाइन में लगकर, लेकिन बहुत स्वल्प दर्शन हुआ और वहां से भीड़ थी, पुलिस ने हटा दिया। उसमें पुलिस का कोई दोष नहीं, वो तो व्यवस्थापक हैं, उनको सबको दर्शन कराना है। लेकिन ठीक से रामलला से नजर से नजर भी नहीं मिल सकी, प्रणाम तक नहीं कर सके और हट जाना पड़ा। प्रणाम भी नहीं कर सके, जब बाहर आए परिसर से तब प्रणाम किया। और उसी समय हमने निवेदन किया कि राम जी अयोध्या तो हमारी इष्ट की नगरी है, हम आएंगे, निज धाम है अयोध्या, आएंगे ही, पर यहाँ तब आएंगे जब आपके मंदिर के निर्माण का पथ प्रशस्त हो जाएगा, तभी आएंगे, नहीं तो बाहर से ही आपको प्रणाम करेंगे। यह राम जी को कहकर आए थे वहां से। और उसके बाद सर्वोच्च न्यायालय ने जो न्याय था वही किया। यदि ये न करते तो अन्याय होता। जो न्यायोचित था वही सर्वोच्च न्यायालय ने किया। और श्री राम जन्मभूमि के मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन का निश्चय हो गया। उस समय हमारा चातुर्मास्य चल रहा था जड़खोर गोधाम में। चातुर्मास्य के क्रम में बाहर जा नहीं सकते, पर हमारे पूज्य बड़े संतों ने आग्रह नहीं, विशेष आदेश दिया कि नहीं, भूमि पूजन में आपको आना ही है। उनमें पूज्य स्वामी श्री गोविंद देव गिरी जी ने कहा, आपके चातुर्मास व्रत भग्न होगा तो उसका दोष हम अपने सिर पे लेते हैं, आप आइए। और पूज्य श्री रवासा महाराज ने कहा, और भी कई महापुरुषों ने कहा, संघ के विहिप के जो प्रमुख गण्यमान्य लोग हैं उन्होंने भी कहा। सबके आग्रह के कारण हम वहां गए और जाने से ये लाभ हुआ कि भूमि पूजन के एक दिन पहले हम भगवान की कृपा से उनके निकट तक पहुंच गए और रामार्चन चल रहा था रामलला का। श्री रामलला का कमल और तुलसी पुष्प से सहस्रार्चन करने का सौभाग्य मिला। तो मन में आया कि रामलला से कह के आए थे और भगवान ने अपने ही संकल्प से यहां तक पहुंचाया। और उसके बाद अब जब रामलला की दिव्य भव्य प्रतिष्ठा हुई है तो उस प्रतिष्ठा में भी पहुंचने का और सब पूज्य भारतवर्ष के महान संतों के दर्शन का सौभाग्य प्राप्त हुआ। संपूर्ण सनातनियों के हृदय में जैसा हर्षोल्लास उस काल में देखा गया और आज भी हो रहा है, उसका कोई दूसरा उदाहरण कम से कम सौ दो सौ साल के इतिहास में तो प्राप्त होना संभव नहीं है। भारत देश स्वतंत्र हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में। हम उस समय पैदा नहीं हुए थे, हमारा शरीर उत्पन्न नहीं हुआ था। होंगे किस रूप में, कहाँ होंगे भगवान जाने, लेकिन ये शरीर उस समय उत्पन्न नहीं हुआ था, इसलिए हमने कोई प्रत्यक्ष देखा नहीं। लेकिन हम ऐसा अनुभव कर सकते हैं कि शायद उस समय देश के स्वतंत्र होने पर भी उतना उल्लास लोगों में नहीं था जितना उल्लास श्री रामलला की प्रतिष्ठा पर, दिव्य भव्य श्री राम मंदिर के निर्माण पर लोगों को हुआ।
हमने अनेक महापुरुषों को अविरल अश्रुधार बहाते हुए देखा है।
वल्लभ विठल गिरधारी, यमुना जी की बलिहारी।
वल्लभ विठल गिरिधारी, यमुना जी की बलिहारी।
वल्लभ विठल गिरधारी, यमुना जी की बलिहारी।
श्री वल्लभ।